खबर मानसा से, जहाँ पर amritpal की तलाश जारी है। पुलिस ने नाकेबंदी कर दी है। सघन चेकिंग अभियान लगातार जारी है। जगह जगह पोस्टर्स चिपकाए जा रहे हैं। जनता से जानकारी साझा करने की भी पुलिस अपील कर रही है। सघन चेकिंग कर रही है पुलिस नाकों पर। जगह जगह amritpal के पोस्टर्स भी लगाए गए हैं। मानसा में amritpal की तलाश तेज, बैरिकेडिंग की गई है और जो भी वाहन गुजर रहे हैं पहले उनकी चेकिंग की जा रही है, उसके बाद ही आगे जाने दिया जा रहा है। और जनता से भी अपील की जा रही है कि कोई भी संदिग्ध उन्हें दिखता है, जिसकी जानकारी मिलती है, तुरंत इसकी इत्तला पुलिस तक पहुंचाएँ। पोस्टर्स भी चस्पा किए गए हैं जगह-जगह। और वहीं मानसा में सघन नाकेबंदी।
ਅਸੀਂ ਕੁੱਲ ਮਾਨਸਾ 'ਚ ਇੰਟਰਸਟੇਟ 16 ਨਾਕੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ ਜੋ punjab ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੋ ਨਾਕਿਆਂ ਦੀ ਜੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਗਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਪਬਲਿਕ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲਈ ਲ- ਲਗਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ amritpal, ਪੱਪਲਪ੍ਰੀਤ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਜੋ ਪਬਲਿਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਸਕੇ ਜਾਂ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜੋ ਕੋਈ ਜੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈਗੀ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕੇ।
तो पुलिस ये जानकारी साझा करते हुए किस तरह से मुस्तैदी के साथ amritpal और उसके साथियों की तलाश करते हुए बैरिकेडिंग मुस्तैद की गई है, सुरक्षा को और बढ़ाया गया है, कई लेयरिंग की, अ, बैरिकेडिंग की है। जरा सी हरकत होने पर पूरा पुलिस महकमा अलर्ट मोड पर है। सघन चेकिंग अभियान नाकों पर। ईशा ठाकुर हमारी सहयोगी इस समय में से जुड़ गई हैं। ईशा, लगातार amritpal की तलाश तेज है और तमाम तरह की स्ट्रैटेजीज इस समय हम देख रहे हैं, खासतौर पर तस्वीरें इस समय मानसा की जो हम देख रहे हैं, वहां पर, अ, किस तरह से सघन चेकिंग अभियान है और कितनी लेयर सिक्योरिटी है, पुलिस क्या कह रही है, और अपील भी जनता से की जा रही है कि अगर आपको भी कुछ भी संदिग्ध हरकत, कोई संदिग्ध शख्स मिलता है तो उसकी जानकारी पुलिस तक पहुंचाएं।
जी बिल्कुल पूजा, देखिए आज सत्रहवां दिन है और amritpal की तलाश अभी भी जारी है। सत्रह दिन हो चुके हैं, punjab पुलिस के हाथ और केंद्रीय एजेंसियों के बिल्कुल खाली हैं। इस कड़ी में punjab भर में तो तलाशी अभियान चल ही रहा है और जगह-जगह पर नाके लगाए गए हैं। बाकायदा अब लोगों से भी अपील की जा रही है कि अगर कहीं भी amritpal या उसका साथी पपलप्रीत नजर आता है तो तुरंत पुलिस को इसकी जानकारी दी जाए। तो यहाँ पर punjab में जगह-जगह नाकेबंदी की गई है और लोगों से भी अपील की जा रही है और जितनी भी गाड़ियां पहुंच रही हैं उनकी खासी तलाशी, तलाशी यहाँ पर ली जा रही है। मानसा के अलावा पूरे punjab भर में ऐसे जो तस्वीरें हैं वो देखने को मिल रही हैं। लेकिन इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो वहां पर punjab पुलिस पहुंची थी पीलीभीत में। वहां पर एक डेरे में कहीं ना कहीं amritpal के तार जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अभी तक की अगर बात करें, amritpal की तरफ से दो वीडियो संदेश जारी किए गए हैं। जो दूसरा वीडियो संदेश, संदेश उसकी तरफ से जारी किया गया था तो उसमें कहीं ना कहीं जो डेरे से संबंधित आवाजें हैं वो सुनने को मिली थी और यही वजह है कि डेरों की जो डेरों में नाकेबंदी कर दी गई है। हर डेरे की चेकिंग की जा रही है, चाहे वो उत्तर प्रदेश के हो या punjab के हो। पुलिस को इस तरीके के इनपुट मिले हैं कि जो amritpal हैं वो डेरे की शरण में हैं और ऐसे में वहीं से ही वो वीडियो अपनी बना रहे हैं। यहाँ तक कि amritpal खुद कहता हुआ नजर आ रहा था कि वो देश छोड़कर भागा नहीं है, जब जरूरत पड़ेगी वो खुद ही लोगों के सामने आएगा। लेकिन देखिए जिस तरीके से एलओसी पहले ही जारी कर दी गई थी तो ऐसे में उसका देश छोड़ के भागना नामुमकिन सा लग रहा है और ये आशंका जरूर जताई गई थी जिस तरीके से खुफिया एजेंसियों को उसकी जो लास्ट लोकेशन ट्रेस हुई थी वो नेपाल की हुई थी और ऐसा माना जा रहा था कि शायद वो नेपाल में फर्जी दस्तावेज बनाकर वहां से विदेश भाग सकता है, लेकिन वहां पर भी अलर्ट जारी कर दिया गया था। लेकिन अब जो इनपुट मिले हैं उसकी लोकेशन कहीं ना कहीं जो सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के मिले हैं, पीलीभीत में भी उसके मिले हैं, मेरठ में भी। तो ऐसे में वहां पर पुलिस पहुंची हुई है, डेरे की पूरी छानबीन की जा रही है और यहाँ पर हालांकि पुलिस की तरफ से अभी स्पष्ट नहीं किया गया है। पीलीभीत में जो सीसीटीवी फुटेज एक डेरे की यहाँ पर ली गई है उसमें बताया जा रहा है कि 25 तारीख की सीसीटीवी फुटेज वहां पर मौजूद नहीं है और जोगा सिंह जो अरेस्ट किया गया है वो वही शख्स है जो इस डेरे से संबंधित रखता है और होशियारपुर में जिस इनोवा गाड़ी का पीछा कर रहे थे जिसमें amritpal भी मौजूद था, उसके साथ ये जोगा सिंह भी मौजूद था। कड़ी दर कड़ी यहाँ पर जोड़ने की कोशिश तो कर रही है punjab पुलिस, लेकिन काफी पीछे चल रही है। आज सत्रहवां दिन है, खाली हाथ है और यहाँ पर अभी तक पता नहीं चल पाया है कि आखिरकार जो amritpal है वो सही किस जगह पर है, या वो punjab में मौजूद है, क्या वो उत्तर प्रदेश में मौजूद है या उत्तराखंड में, ये अभी तक पुलिस को पुख्ता तौर पर नहीं पता चल पाया है। जी
ईशा, और इसी के साथ चुनौतियां जो हैं वो सरकार पुलिस की बनी हुई हैं, क्योंकि सियासी जोर आजमाइश भी, आरोप प्रत्यारोप भी इस पे खूब जमकर हो रहा है।
बिल्कुल, देखिए नवजोत सिंह सिद्धू करीब 10 महीने बाद जब जेल से बाहर भी निकले तो सीधा केंद्र सरकार को ही निशाने पर ले लिया उन्होंने। उनका कहना है कि amritpal के जरिए राष्ट्रपति शासन लागू करवाने की फिराक में है केंद्र सरकार। यही वजह है कि यहाँ पर इस तरीके की स्थिति दिखाई जा रही है कि हर एक सिख खालिस्तान की मांग कर रहा है। और वहीं अगर केंद्र सरकार की बात करें तो उनकी तरफ से स्पष्ट कह दिया गया है कि amritpal की अगर बात करें, पहले ही उसके आईएसआई के साथ लिंक मिले हैं, देश विरोधी गतिविधियों में वो संलिप्त था, कई इसके पुख्ता सबूत भी मिले हैं। तो ऐसे में इस पर कांग्रेस जो है सियासी दाव पेच ना खेले। यहाँ पर सियासी भी दाव पेच खेले जा रहे हैं, राजनीति अपने चरम पर है, लेकिन जिस तरीके से आईएसआई के साथ उसके लिंक मिले हैं, अगर उसके अकाउंट्स की बात करें, विदेशों से उसको फंडिंग हो रही है, फंडिंग भी आतंकी संगठन और गैंगस्टर उसे कर रहे हैं। जहां उसका गांव है जल्लूखेड़ा अमृतसर में, वहां पर उसने फायरिंग रेंज बाकायदा बनाई हुई थी और युवाओं को नशा मुक्ति केंद्र की फिराक में वहां पर हथियारों की ट्रेनिंग दे रहा था ताकि punjab के जरिए देश भर में अशांति फैलाई जा सके। तो उस तरीके के मंसूबे से वो यहाँ पर कहीं ना कहीं कोशिश कर रहा था और इस गतिविधियों में जुटा हुआ था amritpal. लेकिन जिस तरीके से केंद्र सरकार और केंद्र की सख्ती के बाद punjab पुलिस भी हरकत में आई, लेकिन अभी तक की पूजा बात करें तो सत्रह दिन है, पुलिस के हाथ बिल्कुल खाली हैं और अभी तक ये आशंका जरूर जताई जा रही है कि हो सकता है उसने किसी डेरे की शरण ली हो। और इस वक्त जो नजरें टिकी है वो उत्तर प्रदेश के हर डेरे पर टिकी हुई है। यही वजह है कि punjab पुलिस उत्तर प्रदेश के जितने भी डेरे हैं वहां पर जगह-जगह खंगालने की कोशिश कर रही है। हर डेरे की सीसीटीवी फुटेज को भी वहां पर खंगाला जा रहा है। जी
हम्म, और जो punjab सरकार है वो इस समय बैकफुट पर है, क्योंकि हमने देखा था काफी हमलावर इस समय punjab सरकार घिरी हुई है, क्योंकि लोगों ने एक बड़ा ऐतिहासिक मैंडेट देकर आम आदमी पार्टी को सत्ता सौंपी है और इसके बाद ये कई कई अब तक सामने घटनाएं आ चुकी हैं जिनमें ये भी एक बहुत प्रमुख प्रमुख घटना है।
बिल्कुल, देखिए पूजा, इसलिए भी सवालों के कटघरे में है क्योंकि amritpal को एक साल हो गए थे करीब करीब जब वो लगातार देश के विरोध बोलता हुआ नजर आ रहा था, वो भी पब्लिक प्लेस पर, सार्वजनिक स्थलों पर वो लगातार देश के खिलाफ बोलता हुआ नजर आ रहा था और लगातार वो खालिस्तान की भी मांग कर रहा था। यहाँ तक कि उसने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को भी निशाने पर लिया था। वहीं इन सब के बीच अगर हम punjab के मुख्यमंत्री की बात करें, उनकी तरफ से ये आरोप लगाया गया था कि विपक्ष बेवजह मुद्दों को तूल दे रहा है और पल-पल की नजर है उन्हें, पल-पल की खबरों पर उनकी नजर है। तो ऐसे में देखिए सत्रह दिन हो गए हैं, punjab पुलिस के हाथ बिल्कुल खाली हैं और मुख्यमंत्री को भी यही वजह है कि जो विपक्ष है लगातार हमलावर हो रहा है कि मुख्यमंत्री एक तरफ तो कहते हैं कि उन्हें सूबे की पल-पल की खबर है, विपक्ष बेवजह तूल दे रहा है, दूसरी तरफ amritpal अभी तक पुलिस की गिरफ्त में नहीं है। यहाँ तक कि देखिए अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह की बात करें जो punjab के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने तो एक साल पहले ही कह दिया था कि आतंकी संगठन आईएसआई के साथ लिंक है amritpal के और ये देश विरोधी गतिविधियों में संलिप्त है। और आज से करीब एक महीने पहले की बात करें तो भगवंत मान की तरफ से भी अमृतसर में जो अंजलाना की घटना हुई थी उसके बाद कहा गया था कि amritpal को जो फंडिंग हो रही है वो पाकिस्तान से हो रही है। ऐसे में सब कुछ पता होने के बावजूद भी कार्रवाई में इतनी देरी और कार्रवाई में जब देरी भी की गई तो जो अस्सी हजार पुलिस बल होने के बावजूद जो amritpal है वो पुलिस के आंखों में धूल झोंक के यहाँ से भाग गया और अभी भी ये पता नहीं चल पाया है कि वो punjab में ही मौजूद हैं या कहीं और मौजूद हैं। जी।
ठीक, अपडेट आपसे लेंगे लगातार। फिलहाल के लिए शुक्रिया ईशा ठाकुर इस बड़ी खबर पर जानकारी देने के लिए।